हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और स्टडी भी आपके अच्छे तरीके से चल रही होगी। साथियों सिक्सटी नाइन bpsc का ऑलरेडी प्रीलिम्स हो चुका है, उसका आंसर की भी जारी हो गया और बहुत जल्द आपका रिजल्ट भी आने वाला है, जो पंद्रह नवंबर को रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इसके बाद से जो अभ्यर्थी उसमें शामिल नहीं हो पाए थे या जिनका मार्क्स अच्छा नहीं बन रहा है और वो सेवनटीन bpsc को टारगेट कर रहे हैं, यानी उसके लिए अभी से प्रिपरेशन में लग गए हैं, अगर नहीं लगे हैं तो लग जाएं। और उसके रिगार्डिंग एक बड़ी खबर है, जैसे नॉर्मलाइजेशन यहाँ पे देख रहे हैं आप, तो देखिए नॉर्मलाइजेशन सबसे पहले मैं बता दूं कि नॉर्मलाइजेशन होता क्या है, ताकि आप लोग इसका फ़ायदा या नुकसान जो भी है उसको आसानी से समझ सकें। नॉर्मलाइजेशन तभी होता है साथियों जब एग्ज़ाम एक से अधिक शिफ्ट में लिए जाते हैं, यानी अगर दो शिफ्ट में एग्ज़ाम लिया जाता है तो हो सकता है कि किसी शिफ्ट के क्वेश्चन में थोड़ा टफ हो जाए लेवल और किसी में थोड़ा उससे आसान लेवल है। तो चूँकि एग्ज़ाम एक ही है और दोनों अलग अलग लेवल का क्वेश्चन हो गया, तो उसको इक्वल करने के लिए नॉर्मलाइजेशन का उपयोग किया जाता है, जिसमें होता है कि जिनका पेपर टफ होता है उनको थोड़ा मार्क्स उसमें, और जिनका नंबर पेपर आसान होता है, तो दोनों को इक्वल करने के लिए उसमें मार्क्स घटाए बढ़ाए जाते हैं, जिससे किसी कैंडिडेट को नंबर मिल जाते हैं कुछ एक्स्ट्रा और किसी को मार्क्स नॉर्मल ही रह जाते हैं या उसमें घटाए जाते हैं। तो इसके लिए चेयरमैन सर ने बहुत पहले ही, चूँकि सिक्सटी सेवेंथ का जो एग्ज़ाम कैंसिल हुआ था तो उसमें इसको लागू करने के लिए इस पर विचार किया गया था, हालांकि काफ़ी हंगामा हुआ तो उसको वापस ले लिया गया। तो इसी के रिगार्डिंग यहाँ पे एक अपडेट आया है, तो चलिए उस अपडेट को देख लेते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो एक घंटे पहले चेयरमैन सर का ट्वीट है और यहाँ पे इनका कहना है कि I am glad that some people have at least now realise the need and importance of normalization in case of T R E P R T which was held in two shifts, but in BPSC not only we had thought about it long ago but also had taken the requisite measures to obviate the very need for this. तो यहाँ पे सर का कहना है कि आ, मुझे खुशी है कि अभी कुछ लोगों को आ, कम से कम ये रियलाइज हो गया कि नॉर्मलाइजेशन का कितना महत्व हो जाता है अगर दो शिफ्टों में एग्ज़ाम होती है तो। जैसा कि इस बार पीआरटी जो टीचर एग्ज़ाम हुआ था टीआरई के लिए यहाँ पे, तो उसमें दो शिफ्टों में हुआ था प्राइमरी टीचर्स के लिए, तो उसके रिगार्डिंग इन्होंने सर ने अपडेट दिया है और ये बताया है कि उसमें कुछ लोगों को एहसास हुआ है कि इसमें भी नॉर्मलाइजेशन होना चाहिए था। तो यहाँ पे सर का कहना है कि ये कोई नई बात नहीं है, हमने बहुत पहले ही bpsc में ये लागू करने के लिए ये विचार लाए थे। हालांकि इसको अवॉइड करने के लिए, यानी इसकी ज़्यादा ज़रूरत ना हो, इसके लिए हमने वैकल्पिक तौर पे इसका रास्ता निकाला था। यानी सिक्सटी सेवन में जब इसको लागू करने के लिए बोला गया तो उस समय काफ़ी इसको लेकर के छात्र आंदोलन भी किए और पुलिस के द्वारा लाठीचार्ज भी किया गया था। बाद में फैसला आया bpsc के द्वारा कि नहीं, आपका एग्ज़ाम एक ही शिफ्ट में होगा और एक ही शिफ्ट में होगा उसका मतलब नॉर्मलाइजेशन नहीं लगाया जाएगा। तो उसी बात को सर लेकर के कह रहे हैं कि हमने वहाँ पे इसका वैकल्पिक किया उपाय कि नहीं, एक ही शिफ्ट में एग्जाम को कैसे भी करके आयोजित किया जाए ताकि नॉर्मलाइजेशन की जरूरत ना पड़े। तो यहाँ पे जो भी छात्र हैं सेवेंटीन का तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए अच्छी खबर है कि आगे भी अभी कोई उम्मीद नहीं है कि नॉर्मलाइजेशन लागू किया जाएगा, क्योंकि सर की यहाँ पे कहना है कि इसको जितना हो सके उतना हम लोग इसको अवॉइड करने की कोशिश करेंगे और सिंगल शिफ्ट में ही एग्जाम आयोजित की जाएगी। तो 70th BPSC का जो भी तैयारी कर रहे हैं अच्छे से आप लोग तैयारी करें और इस बार वैकेंसी भी काफ़ी अच्छी आने वाली है, जिसके रिगार्डिंग आपको जल्दी वीडियो मिलेगा जिसमें आपको पता चलेगा कितना वैकेंसी किस सीटों पे आ रही है। तो गॉड से विशेष है कि आप लोग अच्छे से तैयारी करें और आने वाले साल में आपका 70th BPSC clear हो और आप भी अपना समाज में योगदान दें। धन्यवाद।